देखिए ये बैग्यानिक लोग है सोब दितना मस्त सिना रहा है देखिए वहां तक कतार लगी हुई है और सभी कुछ ना कुछ खुज करने जा रहे हैं वहां इसकी जुरूत नहीं है देखिए उपर तक जाना पड़ेगा इस साइड तक आ जाएंगे लोग ये भाईया सेलिंग कर रहे हैं वहां गयानिक लोग वाला है मम्मी और देखिए तभी लोग पहिन लिए हैं जो मेंले हैं कि तुछ आएं मंहीं चाहिए ढ़किते हम देखे हैं यहां पे आरहे हैं सभी एक जाएह कर लोग्यू कि एस वाधियाय है को यह न शेकर निक हुए सब ज्यानिक है बबाद सब छहरा हैं देख रहे हैं देख रहे हैं हम तीचा लोग पांको पहुत सा रहे हैं यहां आनेक बाद एक छेक पुष्ट छोटा सा पार करना पड़ेगा चेक पुष्ट पार करते ही महतराणी के दर्शन के लिए आगे चलते हैं अभी और यहां से जो है कि लाठी डंडा का परियोग होगा देखे लाठी डंडा जो है लेकर चड़ने के लिए बहुत अखलीप होगा इसलिए लेकर चड़ने देखिए यह ले ली हैं और भी दीदे और जीजु भी लिए हैं देखे इधर चलिए पालकी से लोग लेकर जा रहा है जो लोग चढ़ नहीं सकते पालकी का बता जा आपसे कि 1200 रुपिया है 800 रुपिया है चार या पाँच किलोमेटर आगे आने कबाद यहाँ पे मातरानी का इक्षापुन मातरानी का माभगवती दर्शन कर सकते हैं देखे कितना अच्छा टेंपल बनाए गया है और रास्ता भी काफी अच्छा है थोड़ा देखे कितना अच्छा और दर्शन लोग अभी आ रहा है चली आगे चलते हैं यहाँ से यहाँ पे देखे कितने लोग चढ़ाई कर रहे हैं उतर रहे हैं मतलब जो लोग चढ़ाई कर चुके हैं पहले से दर्शन कर चुके हैं वो लोग उतर रहे हैं और काफी लोग जा रहे हैं उपर और देखे यहाँ पे दमरू धोल बज रहे हैं ना धोल बजाते टाइम डा कि अभी देखिए कितना ऊपर आ चुके हैं यहां से लोग आ रहे हैं इन शेणियों का भि रास्ता है और यहीं सही रहे इस पर चल्ए अऔर पूटर चले हैं और वह जो रास्ता है एक कर बिल्कुल मेद बेकार हो चुका था है तो इससे क्भी आप मत आये नहीं है ज sitzen फिर इधर 211 और 9 बज कर 42 निट के अपना वाकिंग चालू किये थे और देख रहे हैं कितने बजे उपर चुके हमारा टार्गेट है दो घंटे बस और एक घंटे भी अभी नहीं हुआ है और आधा सधिक आ चुके हैं और सासो क्रफ्तार से आप समझ पा रहे होंगे चलिए आगे चलते हैं आगे जाके अभी फैमली भी पीशे चूटी है उनका भी वेट करेंगे अरे भाई ठक रहे हैं यार काफी दूर से सेंडियोस चल के आ रहे हैं और एक घंटा होने ओला है एक घंटे में ही मतलबाधा सधिक पार कर दिये हैं आई आई जदे यह भी आइस मतलब जितना चलाई था उससे आधा चलने के बाद या मतलब की 3000 चारहजर चलने के बाद और गिंदी तो नहीं हुई है भाई बहुत दूर आ गये हैं और यह और दुकवारी मतक मंदिर गर्व गुफा आपको सामने दिख रहा होगा पाउस करके वीडियो देख सकते हैं अभी फिल हाल में हम बाई काफी उचे पर आ चूके हैं यहां से आप देख सकते हैं थोड़ा भीं आपको दिखा देए देख आपको दिख रह ओगा थोड़ा भाफी उपर आawanदे हैं और यहां पर आधे रस्ते में आते हैं तो फिरी में मतलब रहने होने के लिए बिवास्था किया गया है और पीछे देख सकते हैं काफी अच्छा लोकेशन है और वो भी हम दिखाएंगे आपको देखिए अभी फिलाल में वो जो हमरे साथ गुडू है वो सेल्फियूल फिले यहां का लूब वहुत मजा रहा है अभी उतना उपर हमको जाना ही तो देखे कितने बजें पहुंच रहे हैं चुकि अभी एक गंटे 10 मिनट में यहां तक आ गए हैं एक गंटे दस में हम दोनों लोग इतना फ़र्ट चले कि आ गए है यहां और अर्धकुआनी तब और अर्धकुआरी से जाते जाते देखे पूरा धाई घंटा हम लोग सोच कर चले कि धाई गंटे में पूरा कंप्लीट कर देंगे देखिए हो पाता है या नहीं ठीक है अर्धकुआनी माता मंदिर से आपको दो रस्ता देखने को मिलेगा जहां से की एक नीची जाएंगे और एक उपर की तरफ तो उपर की तरफ जाते हैं तो यह हलवा और क्या है चाना यह दो चीज मिलेगा आपको उपर प्रसाद करूँए यहां पर आ ठीक बंदर गया पीछे और यह है सेल्फी पॉइंट काफी लोग यहां पर सेल्फी ले रहें देखिए एक्शुल में यह सेल्फी लेने के लिए ही जोगा बनाया गया है क्योंकि अत्यधिक लोग आते हैं तो आप तो जानते हैं कि आज कल मुबाइल का जबनाएं कहीं भी लिए पार्ट यहीं तक खतम करते हैं और काफी लंबा साथ मिनट से उपर का वीडियो हो रहा था इसलिए हमें बंद करना पड़ा और आगे का पार्ट फिर से आगे आप देख वाएंगे अगली वीडियो में सो बाई बाई